नमस्ते बच्चों आज हम रहीम के दोहे को आगे बढ़ाएंगे यहाँ पर रहीम जी हमें जिन्दगी के बारे में अनेक संदेश देते हैं इस दोहे में देखिए रहीमन गली है सांकरी दूजोन टहराई आपों अहय तो हरी नहीं हरी तो आपों नहीं पहले आर्थ देखिए रहीमन केते हैं गली मतलब संकीर्ण रास्ता सांकरी मतलब संकीर्ण दूजो मतलब दोनों न मतलब दोनों को वहापर एक समय पर आना नहीं चाहिये ऐसा न मतलब नहीं टहराही टहराही मतलब टहरना रुखना आपों आपों मतलब मैं एक तो दूसरा अर्थ क्या है हमारे स्वभाव में रहे अहंकार गमंद इसे आपों कहते हैं अहय मतलब रहे तो हरी नहीं हरी मतलब भगवान हरी तो हरी तो अगर भगवान है तो आपों नहीं आपों मतलब मैं नहीं ऐसा मतलब दूसरा अर्थ क्या है गमंद नहीं रहीमन गली है सांकरी दूजोन टहरा ही आपों अहय तो हरी नहीं हरी तो आपों नहीं यहां पर रहीम जी मनश में स्तित गमंड के बारे में और उससे छोटने के बारे में संदेश देते हैं वो केते हैं भक्ति मार्ग भक्ति मार्ग यानि प्रेम का मार्ग जो है वो उसकी जो रास्ता जो है ऐसा होता है कि संकीर्ण है प्रेम की गली संकीर्ण होती है वहां पर एक समय पर दो व्यक्ति टहर नहीं सकते एक संकीर्ण रास्ते पर एकी समय पर दोनों एक साथ नहीं जा सकते अगर गये तो आपस में टकराहट होती है इसलिए वो केते हैं आपो अहाई तो हरी नहीं हरी तो आपो नहीं अगर मैं उस रास्ते पर जाओंगा तो भगवान मुझे नहीं मिलेंगे भगवान उस रास्ते पर नहीं आ सकते क्योंकि वो संकीर्ण रास्ता है है ना और भगवान है तो मैं नहीं भगवान वहां पर है तो मैं वहां से नहीं जा सकता इसका अर्थ यह है कि जब भगवान उस संकीर्ण रास्ती पर जाते है तो मुझे उनके लिए रास्ता चोड़ना पड़ता है मैंने घमंड से रास्ता नहीं चोड़ा तो क्या होता है भगवान मुझे कभी भी न मिलने वाले हैं इसलिए रहीम का कहना यह है कि प्रेम का मार्ग यानि भक्ती मार्ग में चलते समय हमें सभी कस्टों का सामना करना पड़ता है और मुख्य बात यह है कि हमें हमेशा सच का साथ देना पड़ता है और प्रेम का मार्ग भक्ती मार्ग सत्ती मार्ग वही है है ना तो उस रास्ते पर चलते समय हमें हमारे मन में स्तित कामक्रोध मदलोभ जैसे जो विचार है शत्रू है उन्हें छोड़कर आगे बढ़ना करता है हमारे मन में मैं जैसा अहम है ना उसे थोड़ना चाहिए तभी हमें भगवान से साक्षातकार हो सकता है वो केते हैं अगर मैं उस रास्ते पर जाओंगा भगवान सामने से आए मैंने उनके लिए रास्ता नहीं चोड़ा तो क्या हो जाएगा भगवान का दर्शन मिल जाएगा उनसे कभी साक्षात कार नहीं होगी और मोक्ष का मार्ग भी मुझे प्राप्त नहीं होगा इसलिए उनका कहना यह है कि हमें भगवान के लिए हमेशा रास्ता चोड़ना चाहिए जब हम भक्ति मार्ग को अपनाते हैं सत्य मार्ग पर चलना चाहते हैं तो हमारे मन में स्तित आपू मतलब घमंड उसको तोड़ना चाहिए तभी हम क्या करते हैं जिंदगी में सफलता पास सकते हैं और मोक्ष का मार्ग हमें दिखाई देता है अन्दरे रहीमरु इल्ली हेलताईदरे सत्य मार्गा भक्तिय मार्गा अन्थेलुदू अनेक कष्ट गळिंद कल्ल मोल्लो गळिंद कोडिर्वन्थद्दू आ दारी हेगिदे अन्थे हेलितरे किरिदाद कालु दारी इद्दा हागे आ कालु दारी यल्ली उन्दे समयेके इब्बरु वेक्तिगळु उट्टिके सागलिके साध्यागूदि इल्ला उन्द वेले एदुरु बदुरागी होद्रु अवरल्ली उप्परु इन्नोपरिये दारी अन्नु बिट्ट कोड़ बैकाक्त दे हागी ए आ उन्दु किरिदाद दारी अल्ली नानु होक्तीर बैकातरे भगवंत येदुरी निंद बंदरे भगवंत निगे दारी नन्न धर्मा अन्थेड़ तरे उन्द वेले भगवंत निगे नानिया के दारी बिट्ट कोड़ बैकान्वा अहंकारद भावनी इन्द भगवंत निगे दारी बिट्ट कोड़ दीतरे मोक्ष प्राप्ती ननिया आगो दिल्ला भगवंत न साक्षात कारव कूड आगो दिल आगागी नानु नन्न मनसी नल्लीरव अहंकार वन्नु त्यजिस बेइकुवन थेड़ तरे यावागा मनुष्य भक्ती मर्गवन्नु तन्न दागिसी कोड़िके प्रयत्न पड़तानु मोक्ष देड़ेगे मुकमार्तानु आगा अवनु तन्नलीरव इशड्वैरिगलनु दूर माडबे काक्तुदे कामा, क्रोध, मोह, मद मत्सर, मत्तु अहंकार वन्था भावनिगलनु त्यजिसी अवनु मुंदे साग्वे काक्तुदे हागित्रे मात्रा भगवन्ता अवनिगे लभिस्तानी यंथेडवन्तु दू भगवन्तन दर्शनात्तु दे मोक्ष दारियू काण्ट्तु दे यंथा हेडवन्तु दू इथरा नावु नम्मन निर्वा अहंकार वनु त्यजिसी सत्य मार्गदली मुन्न अडेदू भगवन्तु न क्रप्पेगे पात्ररागवे कुँँँँँँद्ता येडवन्तु दू मोक्ष दा मार्गवन्नु कंड कोलवे कुँँँद्ता रहीमरू इदोहे मुलका नमिगे त्रिलिस्ता आईदारे नेक्स्ट रहीमन जीख्वा बावरी कही कई सरक्पताल आपूतो कही बीथर रही जूती खात कपाल रहीमन मतलब रहीम केते हैं जिख्वा मतलब जीब ना लिए बावरी बावरी मतलब पगली पागल है वो कही गई कही गई मतलब कहती है सरक्पताल सरक्पताल मतलब स्वर्ग पताल मतलब पाताल यहाँ पर अड़त ऐसा निकलता है कि सरग मतलब यहाँ पर जो अच्छी बात है वो ये क्या है पताल मतलब बुरी बात आपू तो कही बीतर रही आपू मतलब वह स्वयब ऐसा कही कही मतलब कहना बीतर रही बीतर रहती है जूती कात, जूती मितलब कपाल, कपाल मितलब मार, जूती कात कपाल, जूती मितलब मार कान, कात मितलब खान, कपाल मितलब गाल रहीमन जिहवा बावरी कही गई सरग पताल आपूतो कही बीतर रही जूती कात कपाल यहाँ पर रहीम जी वानी की मधुरता की बारे में अपना विचार वेक्त करते है अगर आपको समझ में नहीं आये तो लिखिए वानी की मधुरता वानी की मधुरता की बारे में रहीम जी अपना विचार यहाँ पर प्रकट कर रहे है वो केते हैं हमारी जीब जो है पगली की तरह है वो कभी-कभी अच्छी बातों को भी बोलती है बुरी बातों को भी बोलती है जब भी वो दूसरों को गाली देती है और बुरी बातों को बोलने लगती है तो वो क्या करती है कुछ भी कहकर मुह के अंदर चिप जाती है परन्तों किसको मार खाना पड़ता है ? बिना कुछ पाप किये गाल को मार खाना पड़ता है इसलिए वो कहते हैं मनुष्य को हमेशा अपने जीब पर संयम रखना चाहिए और सोच विचार करके बात करनी चाहिए अगर बिना सोचे हम कुछ भी खह लेते हैं तो मार किसको खाना पड़ता है कपाल को मार खाना पड़ता है और इसलिए मनुष्य को हमेशा सोच विचार करके बात कर लेनी चाहिए नहीं तो उसकी प्रतिष्टा समाज में गट जाएगी उसे समाज में अपमानित होना पड़ेगा निंदा और ग्रिन सहनी पड़े भी कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि दुख भी सहना पड़ेगा इसलिए जो मनुष्य जब अच्छे बातों को बोलता है तो लोग उसकी प्रशमसा करते है जब उसकी जीब से बुरी बात निकलती है तो क्या होती है सब लोग उससे ग्रिना करते है उसकी निंदा करते है और साती साथ उससे बात करना भी उनका अपमान समझते है और स्वयम उस व्यक्ति को समाज में दुक्कित होना पड़ेगा और उसका सम्मान भी नश्ट हो जाएगा अगर वो अच्छे बातों को बोलता है तो क्या होता है समाज में उसका सम्मान और भी बढ़ जाएगी इसलिए वाणी की मदुरता की बारे में रहीम जी ये कहना चाते हैं कि हमें हमेशा सोच विचार करके बात करनी चाहिए हमारे वाणी को सहित रखना चाहिए ऐसा संदेश हमें देते हैं अंदरे रहीमरु येल्ली एन हेल्टा आइदारें थेल्डुदे मातिना माधुरिय एनू अनुद्रबग्ये हेल्टारे नम्मा बाईयल इरुवा एन नालगे एनू अदू हुच्चिया हागे अदे येन माड़त्त दे उल्लेय मात्तुगलन्दु कूड आड़त्त दे केट्ट मात्तुगलन्दु कूड आड़त्त दे उल्लेय मात्त नाडितागा जना प्रशंसे माड़तारे क Edwards माड़तारे केट्ट माद नाडितागाscreaming येनू तप्पु माड़ता केन्ये पेट्टु तिन्बै काद परिस्थित्ति बर्तत देstory एन घेल्टारे हागागी इल्ली नम्मा नालिगें थेळुद्धू अदू हुच्चिय हागे एनो उन्दू मात्तंदू हेल्ली बाईया उळगे आडगी कूत कोळुद्धत दे आधरे फेट्ट्ट्टो तिन् Tongदू मात्रा एनु तप्पु माड़्यदा नम्म केन्नें थेळुत्तरा हागीर्वागा केन्नेगे फेट्टूबेल पाटत्दन थित्रे नावेन माडबेPacकू यावत्त उल्ले मात्वगलन नाडबैको, उल्ले केल्सगळलने माडबैको उन्ता हेल तरे यावागा नाव नम्म मात्तिन मेले सां यम उन इट्ट कोणो दिल्वो आगे नाक्तुदे, इन्नोब्बरिंद नमिगे अवमान उन्ता आक्तुदे यंथेणु तरे आमाज दली नम्मा गवरव कूडा कडिमे आग बोधुन थेणु तरे हागागी इदनेल्ला गमन दल्लिट कोंडु नाव मात्तिये प्राशस्त्य वन्नु कोडबैका आक्तुदे मात्तु आडि दरे होईत्तु मुथ्त्तु अड़े दरे होईत्तो अन्मा मात्तिना हागे नावेन माडबैकु आडवव मात्तु यावरी तिर्बैकोंता मुदले योचने माड़ी आ मेले आ मात्तन नाडबैकोंत हेड़ु तरे मात्तिन मेले या वत्तु निगा ऐड़ में थेल तरे अष्टि यल्ला समाज़ दल्ली नम्मा गौरवा हेच्चाइव्ब atençãoत्रे यावत्तु योच्चने माडी उल्ले विचारगलनी माताड़ पैकों थेलतरे उन्द वेले नम्म नालगी इन्द केट्ट विचारगल बन्रे एनाक्तुदे समाज दल्ली नमिगे दुखव उन्टाक्तुदे नम्म प्रतिष्टेयु खडिम्याक्तुदे गवरोव हालाक्तुदे अष्टेयल्ला जना नम्मन्नु तिरस्कारद भावने इन्द नोड़ पोदु नम्मल्ली माताड़ नाड़ुदु अपराध अपमानांत तिल्को पोदु अंता हिळत्तार हगागी नम्म मात्तिन मेले नम्मिगे नियंत्रण विर्भाईको यावागलना उस हियादा मात्तने आड़बाईकोंता रहीमरु इल्ली ए उन्द दोहे अमूलका संदेशवनु कोड़ता इत्तार इदिस्टु अर्थागी जेंत नम्म कोळतेने अर्थागरी रे नियुँ केड़ बोधु घणी रहीम जल्पंक को लगुजीव पिवत अघाई उधरी बडाई कौन है जगत पिवासो जाई यहाँ पर रहीम जी परोपकार की भावना की बारे में अपना विचार वेक्त करते हैं धनी रहीम जल पंक को धनी का अर्तालग है यहाँ पर परन्तु शब्द करता लग है यहाँ पर अर्तालग है धनी रहीम, धनी मतलब धन्य है, जल, जल मतलब पानी, पंक, पंक मतलब कीचड, लगु जीव, जीव मतलब जीव पिवत, पिवत मतलब पीना, अघाई मतलब पूर्ण त्रिप्त होकर, उधदी मतलब समुद्र सागर, बड़ाई, बड़ाई मतलब बडपन, उसकी जो गरिमा है कौन है, जगत पियासो जाई, जगत मतलब ये दुनिया संसार, पियासो मतलब प्यास लगे, प्यास अंद्रे बायारी क्या गुदू, जाई मतलब होना परवपकार की भावना और साथी साथ ये बात भी बताते हैं कि इस दुनिया में एक चोटी सी वस्तु है, उसका भी अपना ही एक महत्व है इसे दर्शाने के लिए हमें इस दोहे के माध्यम से रहीम जी संदेश देते हैं धनी रहीम जल पंक को लगो जीव पियत अगाई, धन्य है कीचड का जल यहाँ पर रहीम जी केते हैं कीचड का जल ही धन्य है क्यूंकि उस कीचड के जल को पीकर चोटी चोटी जीव क्या करते हैं पूर्ड दुप्त होकर जीते हैं और सागर इतना बड़ा है, विशाल है परन्तो अगर दुनिया में किसी को प्यास लगे तो वो सागर का पानी पीकर अपना प्यास बुझा नहीं सकता क्यूंकि सागर का पानी जो है नमकीन होता है, सागर देखने में इतना विशाल है यहाँ पर जाकर मैं प्यास बुझा सकता हो ऐसा सोचा तो वो कभी अपने प्यास नहीं बुझा सकता क्यूंकि वो नमकीन है इसकारत यह है कि दुनिया में चोटे चोटे वस्तो भी अपने ही एक तरह के महत्त रखते हैं और एक व्यक्ति को प्यास लगे तो वो कीचड के जल को पी कर अपना प्यास बुझा सकता है परन्तो सागर का पानी पीने के योगी नहीं है और इसका अर्थ यह भी बनता है कि जो अपने पास जितनी संपत्ती होने पर भी दूसरों की सहायता नहीं करता तो उसकी संपत्ती व्यर्थमानी जाती है जो व्यक्ति गरीब है फिर भी वो दूसरों की बारे में सोचता है दूसरों की सहायता करता है तो क्या होता है उसकी जिंदगी सार्थक बन जाती है ऐसे ही यहाँ पर हमें हमेशा दूसरों के प्रती परवपकार की भावना रखनी चाहिए तभी हमारी जिंदगी में हमें सफलता भी मिलेगी और हमारा जीवन जो है उस सार्थक सिद्ध हो जाएगा और हो केते हैं ए चोटे चोटे जीव जो है जिस प्रकार जल पर रहकर कीचड की जल को पीते हुए उससे पूर्ण त्रप्त होकर जी रहे हैं ऐसे ही मनुष भी अगर उसे प्यास लगी तो कीचड की जल को पीकर अपना प्यास बुझा सकता है अंदरे केसरीना नीरे धन्यांता इल्ली रहीमरु हेलता इदरे मुख्य वागी इदोहे मुलक नमीग कोडवा संदेश इनों तेणितरे यावत्त्तु मनुष नल्ली परोपकारदा भावने इरपएको अन्थेणुतारे इन्ननंदु विशे हेलतारे प्रपंचु नल्ली नावो इसन्ण सन्ण वस्त्तुगलिके महत्त्तु ओन्ने कोडूदिल्ला आधरे आ सन्ण वस्त्तुगलिके महत्त नावो अर्थमाडि कोडवेको दोड़्ट वस्तुगल बग्यमात्र नम्म गमन होक्त्तु दे आधरे सन्ण वस्तुगलन्नु यारू परिगाणी सूधियल्ला हागे इल्ली विशालवाद समुद्र यल्लरन अकर्षिस्त दे अधे केसरीन नीर इरुवंथा आ सन्ण केरे इर पोदु तोड इर पोदु अधे आरिगु काणू दिल्ला हागे इल्ली एल हेड़तार अन्थेड़तरे मनुष्यनल्ली आवत्तु परोपकारत भावने इर बैकु हागागी रहिमरु उन्दु उदाहर्णे कोड़ताई दरे केसरीन नीरे धन्या आ केसरीन नीरन्न कोड़तु इस्टो जीवा जन्तगळु कीटगळु एन्मर्तवे तम्म जीवन वन्नु संत्रुप्ति इंदा सागिस्ताईवे आ केसरीन सिहियाद नीरु अवगळिके जीवनाधार आगी देन्थेड़वन्त दो हागी समुद्र इस्टे विशालवागि दरु कुड आ समुद्रदा नीरु कुडिलीके योग्यालला आंथेड़वन्त दो समुद्र इस्टे प्रपण्चि दल्ली यारी गादरु बायारिके आत्रे समुद्र विशालवागि दे ना ना श्रमुद्रद नीरन्नु पोकी कुडित तेने अंता बयसित्रे एनत्त दे आ समुद्रदा नीरु नम्म बायारिके एन्नु खंडिता तणिसूरीला अदू उप्पागीट्त देन थेड़वन्त दु आ शक्ति नुप्परा बायारिके एन्नु तणिसुवा शक्ति समुद्रदा नीरिके इल्लांत इल्ली कवि हेलत ता इद्धरे आ समुद्रदा नीरिना बदलागी केसरिना सिहियाद नीरन्ने कुडी उदु उत्तमान्थेल तरे अधर इंदा नम्म बायारीके तणिदो होग्पोदु अंता हेलता है हगागी इप्रपण्चुदल्ली यावुदे उन्दु सण्न वस्तीर पोदु अधर न telaव परिगहिसबैको अधग्ये तंदे आधमधि यादा महत्त्वोई इदे अधάν वर्थामाडी कोडबैको अधग्ये तंदे आधन्धि यादन्था उंदु घनती इदे श्रेष्टती इदे अधन नम्मो तेलिदु कोंडो अधे जीवन दल्ली महत्तों उन्य कोड़वेक आख्तुदे अधे रीती यारल्ली संपत्ति दियो अवर इन्नो प्रिगे सहाय माड़ुतरे अवर संपत्तो हेच्छाक्त्तुदे विनहा यावत्तु कडिमे आगु दिल्ला अवर जीवन सार्त्तका आख्तुदे एन्थेड्वान्तुदू आधरे अवने इन्माड़्तने इन्नो प्रिगे सहाय माडो बगे येच्छनी माड़ुत opportunities अधे उप बडवा एन्माड़्तने तन्नल्ली आवदे रीतिय संपत्ति इल्ला दीत्रु कूडा इन्नो प्रिगे सहाय माड़ों मनो भावनेनु होंदीर ताने यंद्धेडवन्त दो हागागी अवन जीवनाली सार्थक्येवननु पड़ेत्त दें तहेडवन्त दो नावु यावदे विचारा वस्तु वन्नु अल्ली गवणा अन्त अन्कोलवाडदू अधेल्ला नमिगे जीवन दल्ली सहाय माड़त्त दे परवपकारद भावने प्रत्योप्भरल्ल इरुपईको हागी द्रे मात्रा जीवन दल्ली यशस्सु सिक्त दे जीवन दल्ली सुका शांतिनेम्मदी इंद बाढ़लिक्के साध्याग्त देंता रहिमरू इवंद दोहे मूलकनमी संदेश वन्द कोड़ता इद्धा है नेक्स्ट लास्ट दोहे एकई साधे सबसदै सबसदै सबजाई रहिमन मूलही सींचीबो फुलै फलै अगाई एकई साधे एकई मतलब एकला एक ही साधे साधना करने पर सबसदै सबसदै करेंगे मतलब सब हो जाए सदै मतलब सिद्ध होना सबसाधे सबसाधे मतलब साधना करने पर जाए मतलब होना रहिमन रहिमन केते हैं मूलही मतलब जड जड अन्रे बेरू सींचीबो मतलब पानी देना सींचना सींचना फूलाई फूलाई मतलब फूल फलाई मतलब फल अगाई मतलब पूर्ण त्रुप्त होकर एकई साधे सबसदै सबसाधे सबजाई रहिमन मूलही सींचीबो फूलाई फलाई अगाई यहां पर रहीम जी भगवान के प्रती मनुष्य के अनन्य भक्ती के बारे में बताते हैं वो केते हैं हमें हमेशा एक ही भगवान की उपासना करनी चाहिए एक ही भगवान की उपासना करने से क्या होता है सब काम आसानी से हो जाएगा उदाहर्ण के लिए एक पौधा है उस पौधे को कहा पानी देना चाहिए उसके जड़ को पानी देना चाहिए उसके जड़ को सींचने से क्या होता है वो पौधा पूर्ण दृप्त हो जाता है और वो पानी जो है उसके ये शरीर पर पहुंच जाती है फल देती है फूल देती है इसे ही यहाँ पर हमें एक पौदे के पत्ते को जड़ को अलग-अलग सिंचने की आवशकता नहीं है उसके जड़ को ही सिंचने से वो पूर्ण तृप्त हो जाती है और हमें फल फूल देती है ऐसे ही हमें एक ही भगवान की उपासना करनी चाहिए इश्वर जो है एक ही है उसकी भक्ति हमें कर लेनी चाहिए अगर एक भगवान की और एक विचार को लेकर हम उसके बारे में सोचेंगे और उसकी आराधना करेंगे तो हम अपने कारी में आसानी से सफलता पास सकते हैं स्रिष्टी का जो मूल है ओ भगवान एक ही भगवान की हमें उपासना कर लेनी चाहिए और एक ही भगवान की आराधना करने से क्या होता है हम सब काम आसानी से कर सकते हैं हमें जिन्दगी में सुक, शान्ती सब कुछ मिल जाएगी अन्दरें इल्ली रहीमर हेलताईदरे भगवान तना अनन्य भक्तिय बग्ये तम्मा अभिप्रायवन हेलताईदरे ना वो भगवान नननू अल्ली इल्ली यंत्रा हुड़ुकतेवे आदरे किलवरु तुम्वा देवरन्नु पूजे माणतारे आधरे ना भगवंता अन्थेलिदरे अवन स्रिष्टिया उन्दू मूला कारणा अन्थेल पोदू हागागी स्रिष्टिया कत्रु अन्थेल पोदू आश्रिष्टि कर्त्तु ना अधन्था परमात्मनननु पूजिस्पेकात्रे मुदलू नावू नम्म मनसन्नु सरियागी केन्री करिसी उब्बने भगवंतनननु पूजिस्पेकू एका देवतार आधनी माड़ पैकूँ अन्त हेलत्ता हागीत्रे मात्रा नाव माडव केलसगलली सफलाते इनु पडिलिक्के साथ्या अन्दरे इनन लंदू विच्चार कोडा हेल पोदिल्ली यकंधरे नावू एन माड़त्ते वें तरे उन्दू केलसवननु माड़त्ते वे अधन आर्थक्के बिट्टे इनन लंदू केलसगल्समाड़ते वे प्रत्तीक वागी अध्रबेरिये कांड़के प्रत्तीक वागी अध्रबेरिये कांड़के प्रत्तीक वागी अध्रबेरिये कांड़के प्रत्तीक वागी अध्रबेरिये कांड़के